Students, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। गाइज, हम class 10th का मैथ कर रहे हैं। आज हम इसकी exercise 6.2 का क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। इससे पहले वाले क्वेश्चन हमने इससे पहले वाली वीडियो में कर लिए हैं। अगर आप लोगों ने वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो भी देख लेना। ओके, अभी हम इसका क्वेश्चन नंबर 9 स्टार्ट करते हैं। देखते हैं क्या दे रखा है इसके क्वेश्चन में। पहले समझते हैं कि क्या है और क्या हमें प्रूव करना है, क्या हमें दे रखा है, फिर हम क्वेश्चन को स्टेप बाय स्टेप सोल्व करते हैं। ठीक है। ABCD is a trapezium in which AB parallel to DC and its diagonals intersect each other at the point O. Show that AO by BO is equals to CO by DO. ABCD कोई भी एक ट्रेपेजियम दे रखी है, तो ट्रेपेजियम क्या होती है? ये कोई भी A B C D, ये कोई भी एक ट्रेपेजियम दे रखी है, ठीक है। और क्या बता रखा है, ए बी जो है वो पैरेलल है डी सी के। ये ट्रेपेजियम की एक प्रॉपर्टी होती है, ट्रेपेजियम में हमेशा ये वाली जो साइड होती है ना इसके पैरेलल होती है, वो तभी ट्रेपेजियम होती है, ठीक है। तो ए बी सी डी कोई भी ट्रेपेजियम दे रखी है और ए बी है वो पैरेलल है डी सी के। ओके, आगे क्या बता रखा है, and its diagonals intersect each other at the point O. और इसके जो डायगोनल्स है ना ये इंटरसेक्ट करेंगे पॉइंट ओ पे। ये चीज बता रखी है। ए बी सी डी कोई भी ट्रेपेजियम है, इसके डायगोनल्स हैं वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ओ पे। हमें शो क्या करना है, ये चीज तो हमारी गिवन है, ठीक है, A B parallel to D C. और शो क्या करना है, show that A O by B O, A O by B O is equals to C O by D O, ठीक है। तो पहले हम इसकी थोड़ी सी यहाँ पे एक क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी जो इसके इंटरसेक्ट से पास होती है। ये लाइन क्या है, ई एफ, ठीक है। यहाँ पे हमें बीपीटी थ्योरम को अप्लाई करने के लिए ये लाइन ड्रॉ करी है, क्योंकि हमने इसके पैरेलल ये कोई भी एक लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं हमें प्रूव क्या करना है, ए ओ बाई बी ओ और सी ओ बाई डी ओ। तो हम देखते हैं ये ए ओ, ये बी ओ, ये सी ओ और डी ओ, ये चार चीजें चाहिए हमें। तो ये चार चीजों के लिए देख, एक तो ये वाली triangle और एक ये वाली triangle, ये दो ही triangle बहुत है। हम और किसी triangle के चक्कर में ही नहीं पड़ते हैं। हम सिर्फ ये देखेंगे कि ए ओ और बी ओ कौन से वाले से हो रहे हैं, तो ये इस वाले triangle से हो जाएंगे और ये इस वाले triangle से हो जाएंगे। तो इन दो Triangles में बीपीटी थ्योरम अप्लाई करके हम इन दोनों को इक्वल प्रूव कर दिखा देंगे, ठीक है। तो देखो पहले हम triangle लेते हैं, in triangle A D C, A D C, ये वाली triangle ले ली हमने, ये, ये और ये, ठीक है। तो इसमें ई ओ है वो पैरेलल है डी सी की, ई ओ जो लाइन है वो पैरेलल है डी सी के। अभी बाय यूजिंग बीपीटी थ्योरम, तो बीपीटी थ्योरम में क्या होता है, कोई भी अगर यहाँ पे ये लाइन इस थर्ड साइड के पैरेलल होती है और अदर टू साइड्स पे इंटरसेक्ट करती है तो इनका ये जो रेशियो होता है ना वो इक्वल हो जाता है A E by A D, A O by O C. तो ये क्या हो जाएगा, A E by A D is equals to A O by O C. Okay, अभी हम क्या करते हैं, अभी ये वाली triangle लेते हैं, ये वाली triangle तो ले ली, अभी हम ये वाली लेते ए बी डी, ये किससे आया है, बाय यूजिंग बीपीटी, ठीक है। अभी हम लेते हैं in triangle A B D. A B D में क्या है, जो ई ओ है वो पैरेलल है ए बी के, ई ओ पैरेलल ए बी, तो वही same property by using BPT, तो D E by E A is equals to D O by O B, ये इक्वेशन फर्स्ट हो गई। देखो D E by E A, D O by O B, वही होता है ना बीपीटी थ्योरम। देखो यहाँ नीचे से देखते हैं, इसके ये जो ई ओ है ये इसके पैरेलल है, तो इनका ये जो रेशियो होगा ना ये इक्वल हो जाएगा बीपीटी थ्योरम के अकॉर्डिंग। तो ये किससे हो जाएगा, बीपीटी थ्योरम, ठीक है। अभी देखो ये हमें ये वाली चीज बराबर करनी है, तो इसमें ए ई बाई ई डी है और इसमें क्या है, डी ई बाई ई ए है, तो हम इसको है ना, इसकी जो न्यूमरेटर है उसको डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर बना देंगे और डिनोमिनेटर को हम न्यूमरेटर बना देंगे। तो देखो इसको हम चेंज कर देंगे, इस वाली चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं A E by A D is equals to O D by B O, मतलब ये ऊपर गया तो ये चीज भी ऊपर गई, ये नीचे आ गया तो ये भी नीचे आ गई, ये इक्वेशन सेकंड हो गई। अभी from equation first and second, अभी इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से क्या हो जाएगा, ये वाली चीज और ये वाली चीज दोनों स-, ये वाली साइड इनकी दोनों की इक्वल है, तो A E by A D, A E by E D equal है, तो इनकी ये वाली साइड जो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो इसकी राइट साइड भी इक्वल हो जाएगी। तो ये क्या हो गया, A O by O C is equals to O D by O B. हमें प्रूव क्या करना था, ए ओ बाई बी ओ और सी ओ बाई डी ओ, हमें ये चीज प्रूव करनी थी।
अरे सॉरी, यहाँ पे ना हमने क्या किया था, ये D O by O B था ना, अगर हम इसको चेंज कर रहे हैं तो इसको भी तो चेंज करेंगे ना, तो ये ओ बी ऊपर चला जाएगा और डी ओ नीचे आएगा, तो ये वाली चीज़ यहाँ पे ऐसे नहीं आएगी, ये ऐसे आएगा A O by O C is equals to B O by O D, ऐसे आएगा। अभी हमें प्रूव क्या करना था, A O by B O, तो इनका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर देंगे, तो A O by B O is equals to O C by O D. तो इस वाली चीज़ को हम A O by B O is equals to C O by D O, यही चीज़ हमें प्रूव करके दिखानी थी। ओके, तो कुछ भी नहीं है। देखो इस वाले क्वेश्चन में एक बार मैं फिर समझाती हूँ आपको। ए बी सी डी कोई भी एक ट्रेपेजियम दे रखी है, इसके जो डायगोनल्स है वो इंटरसेक्ट करेंगे ओ पे। हमने ये एक लाइन ड्रॉ कर ली ई एफ, ठीक है, जो पैरेलल है डी सी के। अभी हमें क्या बता रखा है, हमें ए बी पैरेलल बता रखा है डी सी के, और हमें प्रूव क्या करना है, ए ओ बाई बी ओ और सी ओ बाई डी ओ। तो हम एक ये वाली triangle लेके चल रहे हैं ए बी डी, एक ए डी सी triangle लेके चल रहे हैं। बीपीटी थ्योरम का अप्लाई करके इस वाली triangle से ए डी सी से तो बन जाएगा A E by E D is equals to A O by O C, और जो दूसरी वाली triangle है ए बी डी उससे बन जाएगा A E by E D is equals to O D by B O. अभी इन दोनों को कंपेयर करके A O by O B O हो जाएगा, ओ सी बाई ओ डी हो जाएगा, लेकिन हमें पूछ क्या रखा है, A O by O B is equals to C O by D O. तो ओ को पीछे ले जाओ, सी को पहले ले आओ, सेम बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये सी ओ सी पहले आ गया, ओ बाद में चला गया, डी पहले आ गया, ओ बाद में चला गया, तो ये क्या हो गया, हेंस प्रूव्ड। ओके, अभी हम इसका नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अभी क्वेश्चन नंबर टेन, क्वेश्चन नंबर टेन में क्या बता रखा है, the diagonals of a quadrilateral A B C D intersect each other point at each other at the point O. कोई भी एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, ठीक है, ये इंटरसेक्ट कर रहा है इसका पॉइंट कहाँ पे, ओ पे, ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ओ पे, ठीक है। आगे क्या बता रखा है, सच that given है A O by B O is equals to C O by D O, ये चीज दे रखी है। और पूछ क्या रखा है, prove that A B C D is a trapezium.
जो ए बी सी डी है ना, इसको ट्रपेजियम दिखाना है, A O by B O, C O by D O बता रखा है। तो हम क्या करेंगे, ये एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं ई एफ। ई एफ जो है वो पैरेलल है डी सी के, ये चीज हमने ड्रॉ कर ली, ठीक है। अभी ट्रपेजियम है, इसके लिए हमें क्या दिखाना पड़ेगा, ये ट्रपेजियम, उसके लिए हम अगर ए बी को डी सी के पैरेलल दिखा देंगे, ए बी को डी सी के पैरेलल दिखा देंगे तो हम बोल स-, बता सकते हैं, ये चीज़ हम बोल सकते हैं कि ए बी सी डी जो है वो एक ट्रपेजियम है। अगर ए बी को हमने डी सी के पैरेलल दिखा दिया तो ये चीज़ ट्रपेजियम हो जाएगी। अभी ई एफ हमने ड्रॉ किया है, ये डी सी के पैरेलल है। अगर अब ई एफ को हम ए बी के पैरेलल प्रूव कर देंगे, if E F parallel to A B, ये चीज़ हम प्रूव कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ई एफ डी सी के भी पैरेलल है और ई एफ को हमने ए बी के भी पैरेलल प्रूव कर दिया, तो then A B जो है वो पैरेलल हो जाएगा डी सी के, और हमारी ए बी सी डी क्या हो जाएगी, एक ट्रपेजियम हो जाएगी। तो हमें क्या करना है इस वाले क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में हमें ई एफ को ए बी के पैरेलल प्रूव करना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, देखो अगर कहीं पे भी ट्रपेजियम पूछ लेना तो उसमें ए बी हमेशा डी सी के पैरेलल होता है, ये चीज़ हमें दिखानी होती है। ई एफ हमने कोई भी ड्रॉ कर लिया, डी सी के पैरेलल है। अगर हम ई एफ को ए बी के पैरेलल दिखा देंगे तो इसका मतलब अगर ई एफ इसके पैरेलल है और ई एफ इसके पैरेलल हमने प्रूव कर दिया तो ये दोनों चीज़ें भी एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगी। ये सेम वही कंडीशन हो गई, अगर ए बी के पैरेलल है और बी सी के पैरेलल है तो ए सी के पैरेलल हो जाती है, ठीक है। ए अगर बी के पैरेलल है, बी सी के पैरेलल है तो ए जो है वो सी के पैरेलल हो जाएगी, क्योंकि बी ए के भी पैरेलल है और बी सी के भी पैरेलल है तो ए सी के पैरेलल हो जाएगी। तो यहाँ पे सेम वही चीज़ है, अगर ये वाली लाइन इसके पैरेलल है, ये चीज़ हमने इसके पैरेलल दिखा दी तो ए बी डी सी के पैरेलल हो जाएगा, फिर ये ट्रपेजियम हो जाएगा। बस हमें यही दिखाना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम triangle लेके चलते हैं A D C. In triangle A D C क्या बता रखा है, ये ए डी सी है, इसमें ई ओ है वो पैरेलल है, ई ओ पैरेलल डी सी। तो बाय यूजिंग बीपीटी थ्योरम अगर ई ओ डी सी पैरेलल है तो ये क्या हो जाएगा, A E by A D is equals to A O by O C. ये किससे हो गया, बीपीटी थ्योरम से। अभी हम क्या करेंगे, triangle लेते हैं बी डी सी। पहले हमने ये वाली triangle ली, अभी हम ये वाली triangle ले रहे हैं। तो in triangle B D C तो इस वाले triangle में बी डी सी triangle में क्या हो जाएगा, ओ एफ है वो पैरेलल हो जाएगा डी सी के, तो B O by O D, B O by O D is equals to B F by F C. ये इक्वेशन फर्स्ट हो गई और ये इक्वेशन सेकंड हो गई। ये किससे हुआ है, बीपीटी थ्योरम से, ठीक है। अभी from equation 1 and 2 देखो हमें पता है ये चीज हमें दे रखी है, A O by B O is equals to C O by D O. तो इस वाली चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, A O by C O is equals to B O by D O, क्योंकि ये सी ओ इनका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दिया, सी ओ यहाँ पे आ गया, बी ओ यहाँ पे गया, तो ये दोनों इक्वल है। तो अभी देखो ये इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 में ए ओ बाई ओ सी और B O by O D ये दोनों है, अगर ये दोनों इक्वल है तो इनकी ये साइड भी इक्वल हो जाएगी। ये ए ओ बाई ओ सी और B O by D O, ये सेम यही चीज़ है। अगर ये दोनों इक्वल है तो क्या हो जाएगा, from equation first and second A E by E D is equals to B F by F C, ठीक है। अभी इस वाली चीज़ को हम क्या करेंगे, ये ए बाई ई डी और B F by F C, E D को हम ऊपर ले जाएंगे, E D by A E is equals to F C by B F, ये हो गया, ठीक है। अभी हम क्या कर रहे हैं, हमने क्या दिखा दिया, A E by E D is equals to B F by F C दिखा दिया। अभी हम इसको डी ई बाई ई ए और C F by F B is equals to D O by O B और दिखा देंगे। तो अगर हमारी ये इसके पैरेलल है तो फिर ये पूरी भी इसी के पैरेलल हो जाएगी, तो फिर ई एफ जो है वो पूरा डी सी के पैरेलल हो जाएगा और ये ए बी के भी पैरेलल हो जाएगा। तो हम क्या कर रहे हैं अभी इसके लिए हम triangle ए बी डी लेके चल रहे हैं। ये वाली जो triangle है ना, in triangle A B D, triangle A B D, तो देखो ए बी डी में ई ओ है वो ए बी के पैरेलल है, तो वही सेम चीज ये हम यहाँ पे बीपीटी थ्योरम अप्लाई करेंगे। अगर ई ओ ए बी के पैरेलल है तो D E by E A और D O by O B हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ई ओ है वो पैरेलल है ए बी के, तो D E by E A is equals to D O by O B, ठीक है। अभी देखो ये इक्वेशन थर्ड और ये इक्वेशन फोर्थ। अभी ये E D E A E D E A E F C B F के इक्वल है, ये डी ओ ओ बी के इक्वल है, तो इससे क्या हो जाएगा, from Equation third and fourth, जो D E by E A is equals to D O by O B is equals to F C by B F, ये तीनों चीज़ें हमारी इक्वल आ गई। मतलब D E by E A, C F by B F, ये एफ सी लगा लो चाहे F C by B F और is equals to D O by O B. हमने ये तीन चीज़ें इक्वल प्रूव कर दी। तो इससे क्या हो गया, जो सी ओ है, जो ये हाँ ई ओ है, ये डी सी के पैरेलल, ये ई ओ इस वाली जो इक्वेशंस है इससे हम क्या बोल देंगे कि ई ओ है वो पैरेलल हो गया ए बी के, ई ओ है वो पैरेलल हो गया ए बी के, क्योंकि हमने ये दोनों चीज़ें और ये और ये तीनों इक्वल दिखा दिए। तो अभी ई ओ है वो पैरेलल हो गया ए बी के, तो ये जो ई ओ इसके ए बी के पैरेलल है, तो ये जो ओ एफ है यही तो हमने आगे एक्सटेंड करी थी, तो ये ओ एफ भी ए बी के पैरेलल हो जाएगा, O F parallel A B. तो देन जो ई एफ है पूरा वो पैरेलल हो गया E F parallel A B, ठीक है। अगर ई एफ ए बी के पैरेलल हो गया और ई एफ हमने डी सी के पैरेलल ड्रॉ कर रखा था, ये चीज़ हमने प्रूव कर दी यहाँ पे, और हमने ई एफ को डी सी के पैरेलल ये ड्रॉ किया था हमने। तो इन दोनों से हम क्या बोल सकते हैं, ए बी जो है वो पैरेलल हो जाएगा डी सी के। तो hence A B C D is a trapezium, ठीक है। ओके, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप लोगों को कुछ भी समझ में ना आया हो तो कमेंट सेक्शन में जाके पूछें। Okay, thank you.